नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका बृहस्पति के इस खास अंक में। देवगुरु बृहस्पति का परिवर्तन और चर्चा होगी आज कुंभ राशि की। एक्वेरियंस, कुंभ राशि वालों के लिए यह खास परिवर्तन दसम भाव में हुआ है। अच्छा जी, तो ये दसम भाव का परिवर्तन स्पेशली है तो कार्य क्षेत्र का, पैतृक क्षेत्र का, ससुराल पक्ष का, लेकिन आपके जीवन के किन और अन्य भागों पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ने वाला है, इस पर चर्चा आज हम लोग करने जा रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति का परिवर्तन कुंभ राशि वालों के लिए किन किन क्षेत्रों पर प्रकाश डालेगा, हम लोग इस पर चर्चा करेंगे आज। तो सबसे पहले शिक्षा के बारे में चर्चा कर लेते हैं। अगर आपकी राशि कुंभ है तो हो सकता है कि आप कोई नया शिक्षा का स्तर तलाश करें। पूरी संभावना है कि कुंभ राशि वालों के लिए शिक्षा के मामले में एक अलग तरह की दबंगई दिखा सकते हैं। विद्यालय में शिक्षा के साथ साथ राजनीति में भी आपकी रुचि जग जाएगी। आप टीचर्स की निगाह में चढ़ जाएंगे। अगर आपकी राशि कुंभ है तो शिक्षा के लिए दूसरों पर से निर्भरता बृहस्पति की कृपा से खत्म हो जाएगा। कुंभ राशि वालों के लिए व्यापार की स्थिति की बात अगर हम करें तो बृहस्पति का यह परिवर्तन व्यापार में जबरदस्त उछाल देगा। स्पेशली अगर व्यापार आपका शिक्षा क्षेत्र से संबंधित हो, स्टेशनरी का हो, पब्लिकेशन हाउस हो, तो व्यापार आपका बम बम करेगा। और आपकी राशि अगर कुंभ है और व्यापार का योग आपकी कुंडली में है तो जबरदस्त तरीके से उछाल आएगा और धन की तो जैसे बरसात सी हो जाएगी। जुलाई अगस्त महीने में तो बम बम है, बस समझिए कि जबरदस्त धन बरसा।
प्रेम संबंधों के मामले में क्या होगा आपका, थोड़ा सा इंतजार आगे बताएंगे कि गर्लफ्रेंड छोड़ के जाएगी या नहीं आएगी, क्या हो रहा है, थोड़ा इंतजार करिएगा। पहले जान लेते हैं प्राइवेट सेक्टर में कुंभ राशि वालों को क्या मिलेगा। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो नई नौकरी की संभावनाएं आपके लिए मार्च में बन रही हैं। ये देवगुरु बृहस्पति की ही कृपा होगी कि आप प्राइवेट सेक्टर में स्विच कर पाएंगे, परिवर्तन कर पाएंगे। सरकारी नौकरी अप्रैल से पहले उम्मीद न करिएगा, स्थानांतरण भी कराएंगे, बॉस के साथ बॉस आपकी पीठ भी थपथपाएगा। तो अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में हैं तो मार्च अप्रैल ठीक ठाक है, तो उस जगह उस समय में आपका प्रमोशन और स्थानांतरण बृहस्पति की कृपा से होगा और होना ही होना है, कुछ भी हो जाए, ये आपके लिए सबसे सकारात्मक प्रभाव होगा बृहस्पति का। अगर आपकी राशि कुंभ है तो आपके लिए समय बेहद अनुकूल आ गया है। संभव है कि दाम्पत्य जीवन की जब हम चर्चा करें, जैसे सरकारी नौकरी में भी ठीक ठाक है, प्राइवेट में भी है, मैरिड लाइफ में थोड़ा बहुत प्रभाव अचानक से प्रभावित कर सकता है, थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं। आप संभल जाइएगा, बहुत विचार करिएगा और विचार करके ही फिर कदम बढ़ाइएगा। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा बहुत उठापटक यहां नकारात्मक दिखा है कुंभ राशि वालों के लिए। ससुराल पक्ष का बहुत ज्यादा हस्तक्षेप एक्सेप्ट मत करिएगा, नहीं तो वहीं से फिर कलह कलेश और दिक्कतें शुरू होंगी जो कि आपके लिए बहुत कष्टप्रद होंगी। संभलने संभलने से स्थिति गड़बड़ हो सकती है। और लव लाइफ की अगर बात करें तो इसमें बम बम स्थिति दिखाई दे रही है। लव लाइफ में बृहस्पति की कृपा से मूव ऑन करने में आपको आसानी होगी और आप नया प्रेम संबंध भी फरवरी मार्च में स्टार्ट कर सकेंगे, जिनके साथ शादी की संभावनाएं 100% प्रबल है। बीमारी की अगर हम बात करते हैं तो बीमारी का मामला आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है। बीमारी की स्थिति आपके लिए खतरनाक है। बीमारी की स्थिति शुगर और ब्लड प्रेशर आपका बढ़ सकता है। शुगर ब्लड प्रेशर पर आपको नियंत्रण रखना होगा। उपाय क्या करना है आप सबके लिए, अगर आपकी राशि कुंभ है तो आप केले के पत्ते पर पूर्णिमा पूर्णिमा खाना खाया करिए, नहीं है तो केले का छिलका बिछा लीजिएगा, उस पर थाली रख के खा लीजिएगा। ऑप्शन दे दिया। शुक्रिया, धन्यवाद। बृहस्पति का तेरह महीने का यह परिवर्तन महाशुभ हो। अगर आप दाम्पत्य जीवन की उठापटक से परेशान हैं तो आगामी 19 नवंबर को आपके लिए एक बहुत बड़ा आयोजन करने जा रहे हैं।
इस आयोजन का हिस्सा बनकर मैरिड लाइफ को पूरी तरह से एंजॉय किया जा सकता है और अगर शादी नहीं हुई है तो शादी के योग बना सकते हैं। मैंने एक बार और कहा था कि अगर आपको लगता है कि अविवाहित योग है, जैसे हमने बताया है, तो अविवाहित योग वाले भी आए। अगर आप विधवा हैं, अगर आप विधुर हैं, भले ही आपकी अवस्था 45-50 है, अगर विवाह के लिए आपकी इच्छा है तो यह यज्ञ आपके लिए है। समस्त वैवाहिक सुख से वंचितों को हम बुलाते हैं। 151 कुंडीय यज्ञ है, लेकिन हम 200 कुंडीय यज्ञ तक पहुंचाएंगे। तो कॉल करिए और देखिए एक छोटी सी झलक, उसके विषय में जानकारी हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे। नमस्कार। माता पिता का दर्द एक ऐसा दर्द जो उनके बच्चे के अविवाहित होने पर या शादी योग्य होने पर भी शादी ना होने पर होता है। इस दर्द को आपका एस्ट्रो फ्रेंड दिल से महसूस करता है। तभी तो आप सबके लिए एक ऐसा मुहूर्त चुन करके लाया है जब आपके जीवन में प्रारब्ध के आधार पर प्राप्त अविवाहित योग को भी भंग किया जा सकता है। जानते हैं क्या है मुहूर्त? 19 नवंबर 2018, दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन। आप सबका स्वागत करते हैं ऐसे सभी लोग, लड़के और लड़कियां जो विवाह के योग्य हो चुके हैं, सक्षम हैं और फिर भी शादी नहीं हो रही है। देर ना करिएगा, तुरंत कॉल करिए जो नंबर्स आपके सामने चल रहे हैं और अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवाइए। धन्यवाद।
जय श्री राधे। AstroFriend Santosh Santoshi ji के द्वारा जन कल्याण और प्राणियों के खुशहाल जीवन के लिए एक महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस महायज्ञ में हर एक हवन कुंड पर एक ब्राह्मण द्वारा आपकी कुंडली के ग्रहों के अनुसार मंत्र जाप और आहुति की व्यवस्था होगी। हमारा उद्देश्य जन कल्याण के साथ साथ राष्ट्र निर्माण और कल्याण भी है, जिसके लिए अलग से कुंड और ब्राह्मण निर्धारित किए जाएंगे जो संतोषी जी के मार्गदर्शन में मंत्र जाप करेंगे। इस आयोजन का हिस्सा बनने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप के द्वारा पूरी जानकारी ले सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine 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 zero two four zero nine nine. Delhi और एनसीआर में रहने वालों के लिए खुशखबरी, आप अपना रजिस्ट्रेशन हमारे कार्यालय पर आकर भी करा सकते हैं। हमारा पता है B thirty five G M one, Shalimar garden extension two, Sahibabad, Ghaziabad, Uttar Pradesh. यज्ञ के लिए रजिस्ट्रेशन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।